ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको हरितालिका तीज का महोपाय बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, यह व्रत बहुत बड़ा व्रत होता है। इस दिन भगवान शिव, माता पार्वती और भगवान गणेश की पूजा की जाती है। सुहागन महिलाएं पति की लंबी आयु व पुत्र प्राप्ति के लिए यह व्रत रखती हैं। साथ ही कुंवारी कन्याएं सुंदर वर प्राप्ति के लिए यह व्रत करती हैं। इस व्रत में किए गए प्रत्येक उपाय का लाखों गुना फल प्राप्त होता है और भगवान प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। जीवन में आ रही सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। इस दिन आपको क्या करना है कि सबसे पहले आप मिट्टी के शिवलिंग बनाएं, माता पार्वती की मूर्ति बनाएं, भगवान शिव की और गणेश जी की मूर्ति बनाएं। प्रतिमा बनाई जाती है मिट्टी से। इस दिन माता पार्वती ने बालू से शिवलिंग बनाया था और उनकी पूजा की थी भगवान शिव की, और उनसे वरदान प्राप्त किया था। पांच बेलपत्र, पांच चावल के दाने, ध्यान दें, पांच बेलपत्र, पांच चावल के दाने। लेकिन यह व्रत निर्जल रखा जाता है, इस दिन खाना कुछ नहीं है। जब पारण करें चंद्रोदय के बाद में, तब आपको जो चीजें खानी है मैं आपको जानकारी दूंगी, ये चीजें आप खाएंगे, आपकी मनोकामना पूरी होगी। इस दिन सिंदूर, सोलह श्रृंगार के साथ में सिंदूर जरूर रखना है आपको माता पार्वती के सामने, इससे अटल सौभाग्य की प्राप्ति होती है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले भगवान शिव जी का अभिषेक करेंगे, उसके बाद में भगवान को चंदन अर्पण करेंगे, भस्मी अर्पण करेंगे, माता पार्वती को सिंदूर अर्पण करना है। फिर आप बेलपत्र, एक एक बेलपत्र पर एक एक चावल का दाना और आपको थोड़ा सा घी उस बेलपत्र से लगा देना है और शिवलिंग पर अर्पण कर देना है। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए, शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय आदि मंत्रों का जाप करते हुए शिवलिंग पर अर्पण करते जाएंगे। उसके बाद में समी पत्र, भांग की पत्तियां, ये भगवान शिव जी को अर्पण करेंगे अगर आपको मिल जाती हैं। फिर उसके बाद में कथा सुनेंगे, कथा का वीडियो जल्दी आप तक पहुंच जाएगा। कथा का भी आपको श्रवण करना है, इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। यह इतना उपाय करने के बाद में फिर माता पार्वती के सामने सोलह श्रृंगार के साथ साथ में दो केले के फल आपको रख देने हैं। माता पार्वती के सामने और भगवान शिव जी के सामने दो केले के फल आपको रख देने हैं। भगवान के सामने दीपक जलाना है। दीपक जला करके ओम नमः शिवाय मंत्र की एक माला कम से कम आपको जाप करनी है, अपनी इच्छा बोल करके। पुत्र की कामना है, संतान कामना है, धन की कामना है, कोई भी कामना है। सुहागन महिलाएं जो सिंदूर माता के सामने रखा है वह सिंदूर आपको रख रहने देना है और जब आप पारण करें तो उस समय वो सिंदूर ले लेना है, उससे मांग भरनी है अपनी। इससे माता पार्वती का आशीर्वाद प्राप्त होगा। तो फिर आप जब पूजा कर लें, कथा सुन लें, उसके बाद में वह केले का फल आपको संभाल करके रखना है।
रात को चंद्रमा को अर्घ दे दें, उसके बाद में जब आप पारण करें, वैसे रात का जागरण का भी महत्व होता है इस दिन, रात में जागरण करना चाहिए। जब आप प्रसाद ग्रहण करें तो उस समय आपको केले का फल खा लेना है, इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। तो आज के दिन जो भी उपाय करेंगे हर मनोकामना आपकी पूरी होगी। और शाम के समय प्रदोष काल में भगवान शिव और माता पार्वती के सामने चौमुखी दीपक जरूर जलाना है। साथ ही एक दीपक पीपल वृक्ष के नीचे जलाना है, आपको विशेष लाभ मिलेगा। इस दिन आप जितना संभव हो सके उतना ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करेंगे और इस व्रत के नियमों का पालन भी करेंगे। मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, धनु राशि, कुंभ और मीन राशि इस दिन बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है।